गाईज आप लोगों को ये जानकर हैरानी होगी कि स्क्विट गेम्स की स्टोरी को हर किसी ने लगबग 10 साल तक रिजेक्ट किया था और उसके बाद कहीं जाकर नेटफिक्स ने स्क्विट गेम्स को बनाने के लिए 21 मिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की थी और आज ये सीरीज नेटफिक्स की सबसे जादा सक्सेस्फुल सीरीज में से एक है और अभी तक 900 मिलियन डॉलर से भी जादा कमा कर दे चुकी है इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि कभी भी अपने सपनों को पूरा करने की उमीद छोड़नी नहीं चाहिए बलकि उसे पूरा करने के लिए जीजान लगा देनी चाहिए गाइस मान लीजिए कि आप बस से कहीं जा रहें और अगर अचानक से आपकी बस खराब हो जाए और अगर आपसे कहा जाए कि आपकी बस को ठीक होने में पूरा एक दिन लगेगा तो आप क्या करेंगे कि आप वहाँ पर अपनी बस के ठीक होने का इंतजार करेंगे वो भी पूरे एक दिन, नहीं न, आप तुरंत दूसरी बस पकड़ेंगे और वहां से निकल जाएंगे, और कुछ ऐसा ही आपको अपनी जिन्दगी में भी करना चाहिए, जब आपकी जिन्दगी में परिशानिया हों, तकलीफियों, तो आप एक जगा रुक कर दुखी नहीं हो सकत आपको आगे बढ़ना ही होगा, और इसी को जिन्दगी जीना कहते हैं, अगली बार, जब आपकी जिन्दगी में कोई परिशानी आए, तो प्लीज उसे वहीं छोड़ दो और आगे बढ़ो गाइस, लाइफ में बहुत बार हमें ऐसा फील होता है, कि हमारी लाइफ वर्थलेस है, किसी काम की नहीं है, तब हमें ये समझी नहीं आता कि हम पैदा हुएं, तो क्यों हुएं, अगर आपको भी ऐसा लगता है, तो इसे ठीक करने का तरीका सुनिए, तब याप आगे पैक ही, बोतल वही है, ब्रैंड भी वही है, सिर्फ एक ही चीज है जिससे कीमत बदलती है, और वो है जगा, तो अगर आप अपने आपको वर्थलेस मानते हैं, तो अपनी जगा बदल कर देखिए, शायद आपकी जिन्दगी बदल जाए, गाइस, आपको इस उजाब कैसा लगा कोमेंट सेक्शन में जरू लिखेगा, इंडिया दुनिया का सेकिंड लार्जेस कोल परड्यूसर है, लेकिन फिर भी, आखिर ऐसा क्यूं का जा रहा है कि इंडिया भी एक दिन अंधेरे में डूब सकता है, चलिए जानते हैं, इंडिया में लगबग 70% बिजली का उ असमान चूरी है, वहीं दूसरी और भारी बारिश के कारण कोल माइन्स में पानी भर जाने की वज़े से बहुत से कोल माइन्स बंध हो गए हैं, और कोईले के उत्पादन में भी काफी जादा कमी आई है, और उसका सीधा प्रभाव 135 से जादा पावर प्लांस पर हुआ है इसी कारण इंडिया में बिजली संकट के कयास लगाए जा रहे हैं, क्या आपको भी ये लगता है कि ब्लैकाउट जैसी परिस्तिती इंडिया में भी हो सकती है, कमेंट सेक्शन में जरू लिखेगा, गाईज हद से जदा विश्वास भी कभी कवार खतरनाक सावित हो सकता ह कैसे ये घटना सुनिये, ये घटना घटी सन 2005 में जब एक साउथ एफ्रिकन आदमी मेरियस एल्स ने एक नदी से एक बेबी हिपो को रेस्क्यू किया था, यानि कि उसकी जान बचाई थी, पर 6 साल बाद उन दोनों के बीच की गहरी बॉंडिंग के बावजूद भी, जिस नदी मेरियस ने हिपो को बचाया था, उसी नदी में हिपो ने मेरियस को गसीट कर मार डाला, गाईज विश्वास करो, पर इतना भी मत करो कि जान गवा बैठो, गाईज इस घटना के बारे में आपका क्या खयाल है, कुमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा, और ऐसी घट